व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मैं स्वागत करता हूं आपका इस मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपके लिए लाया हूं एक नई वीडियो जिसमें मैं आपके लिए एक एक्सरसाइज लेकर आया हूं जो आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करने वाली है। ये एक्सरसाइज उनके लिए है जो art लवर हैं, जो drawing सीखना चाहते हैं, जिन्होंने drawing अभी अभी शुरू की है, बिगनर हैं, उनके लिए। और साथ में जिन बच्चों की हैंडराइटिंग अच्छी नहीं है, ये एक्सरसाइज उनको भी मदद करेगी। तो गाइज़, अगर इस, इस एक्सरसाइज को आप करते हो, रेगुलर करते हो, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। अगर नहीं करोगे तो कुछ भी नहीं मिलेगा। <laughs> तो आप इस एक्सरसाइज को देखें, आपको कैसी लगती है। तो चलो शुरू करें, चलो कर। गाइस, सबसे पहले आप प्लेन पेपर ले लें, ऐसा कोई भी पेपर ले लें, फोटो स्टेट वाला भी चलेगा, कॉपी भी चलेगी, लेकिन लाइन वाली कॉपी मत लेना, उससे अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। आप ऐसा प्लेन पेपर लेना और साथ में आप एक शार्प पेंसिल लेना, ऐसी लॉन्ग लेड वाली। लॉन्ग लेड के काफ़ी फ़ायदे हैं सर, काफ़ी फ़ायदे हैं। ये फ़ायदे मैं आपको आगे आने वाली वीडियो से मैं बताऊंगा, फ़िलहाल वीडियो लंबी हो जाएगी गाइस, ठीक है। आपको करना क्या है, आपको सिर्फ ऊपर से नीचे की ओर एक फ्लो में लाइन लगानी है, जैसे मैं अब लगा रहा हूँ, देखिए ऐसे ऐसे। इसको आप दस बार लगा सकते हो। मैंने जब शुरू किया था मैं पचास बार लगा रहा था, मैंने सौ बार भी लगाई है। आप फ़िलहाल दस बार से शुरू करें, ठीक है, फिर आप बोर हो जाओगे। और फिर नीचे से ऊपर की ओर जाना है ऐसे फ्लो के साथ गाइस। और साथ में ध्यान रखना है, प्रेशर बिल्कुल भी नहीं देना है। लॉन्ग लेड का फ़ायदा यही है, आप प्रेशर दोगे तो टूट जाएगा, ठीक है। इसलिए मैंने लॉन्ग लेड को इस्तेमाल करने के लिए बोला है आपको, ठीक है गाइस। साइड से लाइन लगानी है, ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर, सेम वे में लगानी है, ठीक है। और इस साइड से भी लगानी है और कंधे के प्रेशर से लगानी है गाइस, कंधे के सहारे से, ऐसे नहीं कि कलाई के सहारे से। कलाई के सहारे से लगाओगे तो पेंसिल दबा के चलेगी, लाइन बहुत ज़्यादा डार्क आएगी, ठीक है। आपको बिल्कुल हल्के हाथ से लगानी है। इससे फ़ायदा ये होगा, आपका drawing में हाथ नहीं कांपेगा और एक अच्छा अमेजिंग फ्लो आएगा आपके हाथ में। आपका हाथ देखना, आप मक्खन के जैसे चलेगा drawing में। आप चाहे पेंसिल से drawing कर रहे हो, चाहे आप कलर से drawing, कलर ब्रश से drawing कर रहे हो, आप कोई भी drawing करोगे ना, आपका हाथ अच्छा चलेगा, आपकी हैंडराइटिंग भी साफ़ होगी। ऐसे सर्कल लगाना है आपको दोनों साइड से, एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज दोनों साइड से सर्कल लगाना है। ऐसे ऐसे आपको आड़ी तिरछी लाइनें लगानी है, बिल्कुल सीधी लाइन लाइनें लगानी है, ठीक है गाइज। गाइज ये एक वार्म अप एक्सरसाइज है। जैसे आप जिम में जिम करने से पहले वार्म अप करते हो ना, वैसे आप drawing करने से पहले इसको करना, जिससे आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और गाइज़ मैं यहाँ पे एक एक शेप बना रहा हूँ, देखो, सॉरी ये शेप में मैंने बीच में बना दी, आपको दिखाई नहीं दे रही होगी, तो मैं दोबारा से बनवा बना देता हूँ, ठीक है। ऐसी शेप बनानी है आपको, ऐसी शेप, ऐसी शेप अलग अलग आप कोई भी शेप बना सकते, आप इन्फिनिटी की इन्फिनिटी जो सर्कल होता है उसको भी बना सकते हो, ठीक है। आप ऐसे शेप भी बना सकते हो, ये अच्छी शेप है, ठीक है। इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे गाइस। आप एक्सरसाइज को ज़रूर करना और आप वीडियो को पूरा देखना। तो गाइज़ आपने वीडियो देखा, आपने इस एक्सरसाइज को देखा, आप मुझे कमेंट में बताना आपको ये एक्सरसाइज कैसी लगी, और आप रेगुलर करोगे तो आपको इस, इसका रिजल्ट भी आपको अच्छा मिलेगा। गाइज़ मेरा ये चैनल नया है, आपको पता है, ये दूसरी वीडियो है, इसमें काफ़ी सारी कमियां रह गई होंगी, उन कमियों को आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताना, ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे अभी काफ़ी चेंज करना पड़ेगा। मैं मानता हूँ ये वीडियो काफ़ी बोरिंग हो सकती है कुछ लोगों के लिए, क्योंकि जो लोग art नहीं करते, जो लोग art लवर नहीं हैं, उनके लिए शायद ये वीडियो बोरिंग हो, क्योंकि जाहिर सी बात है मैं भी देखूंगा तो मुझे बोरिंग लगी, लेकिन आपने जो सपोर्ट पिछली बार किया मेरी वीडियो को, वो मेरी उम्मीद से भी परे था। मानता हूँ मेरी वीडियो हज़ारों लाखों में नहीं देखी गई, लेकिन आप लोगों ने देखा, जितना सपोर्ट किया वो बहुत था, सच में बहुत था। Thank you, thank you so much. और हाँ, ये art चैनल है, इसके अलावा आप चाहोगे तो मैं हनुमान जी पर भी एक चैनल बनाना चाहता हूँ, जिसमें मैं हनुमान जी के बारे में बताऊँगा। उन्होंने मेरे, मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। आप सच में यकीन नहीं मानोगे, सच में ये सच है। तो आप अगर कहोगे तो मैं उस पर चैनल बनाऊंगा, उस पर वीडियोस बनाऊंगा, मेरे चेंज, मेरी लाइफ में जो चेंज आए उसके बारे में बताऊंगा, कहाँ कहाँ मुझे सपोर्ट मिली उसके बारे में बताऊंगा। तो गाइस मेरे साथ बनते बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और टाटा बाय बाय।